नमस्कार, मैं डॉ.ओम प्रकाश बैरवा, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय झालावाड़। आज हम नारायण पंडित द्वारा रचित हितोपदेश का अध्ययन करेंगे। हिरण्यक नामक चूहा मंथर नामक कछुए से कहता है, यच्चात्रैव याच्ञा जीवनम तदप्यतीव गर्हितम। यत् च अत्र एव, च और यत जो, अत्र एव, अत्र यानी इस, एव यानी ही स्थान पर, और जो इस स्थान पर ही याचिया याचना से या भिक्षा द्वारा जीवनम जीवन यापन करना तदपि अतीव गर्हितम। तत् यानी वह, अपि यानी भी, अतीव यानी अत्यधिक, गर्हितम यानी निंदनीय है। यत है क्योंकि वरम विभवहीनेन प्राण ही संतर्पितो अनिल है नोपचार परिभ्रष्ट है कृपिण प्रार्थयते जन है। वरम विभवहीनेन प्राण ही संतर्पित है अनल है न उपचार परिभ्रष्ट है कृपिण है प्रार्थयते जन है। विभवहीनेन विभव वैभव, हीनेन यानी रहित, धन से रहित या वैभव से रहित व्यक्ति के द्वारा या धनहीन के द्वारा प्राण ही संतर्पित अनल है वरम। प्राण ही अपने प्राणों से संतर्पित है, संतुष्ट की गई अनल है, अग्नि भी वरम यानी श्रेष्ठ है। धनहीन व्यक्ति के द्वारा अपने प्राणों को अग्नि में समर्पित कर देना भी श्रेष्ठ है, किंतु उपचार परिभ्रष्ट है। उपचार शिष्टाचार से परिभ्रष्ट यानी रहित, शिष्टाचार से रहित या व्यवहार से रहित कृपण है, कंजूस जन है, मनुष्य न प्रार्थयते से प्रार्थना करना न यानी नहीं, वरम यानी श्रेष्ठ है। किंतु उपचार से या शिष्टाचार से रहित कंजूस व्यक्ति से धन की याचना करना उचित नहीं है।
अन्यच्च और भी देखिए। दारिद्राद्रियमेति परिगत है सत्वात् परिभ्रंशते। निसत्त्वः परिभूयते परिभवान् निर्वेदमापद्यते। निर्विण्ण शुचमेति शोकपीतो बुद्ध्या परित्यज्यते। निर्बुद्धिः क्षयमेतहो निर्धनता सर्वापदमास्पदम् सर्वापदामास्पदम्। दारिद्र्यात् ह्रियम एति ह्रीपरिगतः सत्वात् परिभ्रंशते निः सत्त्वः परिभूयते परिभवात् निर्वेदम आपद्यते। निर्विण्ण शुचम एति शोक पिहितः बुद्धिया परित्यज्यते। निर्बुद्धि क्षयम एति अहो निर्धनता सर्वाम आप सर्व आपदाम आस्पदम। दारिद्र्यात दरिद्रता से नियम एति ह्रियम लज्जा को एति यानी प्राप्त करता है। दरिद्रता के कारण मनुष्य को लज्जा आती है या मनुष्य लज्जा को प्राप्त होता है। ह्री परिगत है सत्वात परिभ्रसते और लज्जा से युक्त व्यक्ति सत्वात पराक्रम से परिभ्रसते हीन हो जाता है या लज्जा युक्त व्यक्ति का पराक्रम नष्ट हो जाता है। निही सत्व परिभूयते और पराक्रम निसत्व पराक्रम से रहित व्यक्ति परिभूयते। परिभूते अपमान को प्राप्त होता है या अपमानित होता है और परिभवात निर्वेदम आपद्यते और परिभवात अपमान से निर्वेदम ग्लानि को या खेद को या धिक्कार को आपद्यते प्राप्त होता है। और निर्विण्ण है सुचम एति, निर्वण्य यानी दुखी व्यक्ति, सुचम यानी शोक को एति यानी प्राप्त होता है। शोक शोक पिहित है बुद्धिया परित्यज्यते, और जो शोक से युक्त व्यक्ति है वह बुद्धिया परित्यजते, बुद्धि यानी बुद्धि से परित्यजते यानी त्याग दिया जाता है। या शोक वाले व्यक्ति की बुद्धि नष्ट हो जाती है। निर्बुद्धि क्षयमेति ही। और जो बुद्धि से रहित व्यक्ति है, जिसकी बुद्धि नष्ट हो जाती है, ऐसे बुद्धिहीन व्यक्ति का क्षय यानी विनाश एति यानी प्राप्त होता है, उस वह विनाश को प्राप्त होता है। अहो, आश्चर्य की बात है, आहा, आश्चर्य है कि निर्धनता जो गरीबी है, दरिद्रता है, वह निर्धनता इति सर्व आपदाम आस्पदम। इति इस प्रकार से सर्व आपदाम सभी प्रकार की आपत्तियों का या विपत्तियों का आस्पदम यानी स्थान अस्ति यानी है। दरिद्रता के कारण लज्जा आती है। लज्जा से युक्त व्यक्ति पराक्रम से हीन हो जाता है। पराक्रमहीन व्यक्ति का अपमान होता है। अपमान से दुख होता है और दुखी व्यक्ति शोक को प्राप्त करता है। शोक वाले की बुद्धि नष्ट हो जाती है और बुद्धिहीन का विनाश होता है। आहा, आश्चर्य है कि निर्धनता इस प्रकार सभी विपत्तियों का स्थान है। निर्धनता या गरीबी को सभी आपत्तियों का घर माना है, क्योंकि इसी के कारण प्राणी को क्रमशः अनेक दुख उठाने पड़ते हैं। इसमें शार्दुल विकृत छंद है।